करस्ते बादलों के बीच उस तुफानी रात में ठाकुर खांदान की बहु बाला शेरनी अपने एक बेटे को लेकर एक मंदिर के सामने आती है देखते ही देखते मेरी आखों के सामने मेरी सारी दुनिया उजड़ गई मेरे पती और मेरा बच्चा दोनों मार दिये गए भगवान आखिर मेरे साथ ऐसा क्यों किया तभी इतने में एक बालू एक नन्ने सफे सेर के साथ बाला शेरनी के पास आता है जाको राके साईया मार सके ना कोई क्यों बगवान से सिकायत करती हो ये देखिए ये रहा आपका बेटा बाला भालू के साथ अपने बेटे को जिन्दा देखकर बहुत खुश होती है मेरा बच्चा मेरा बच्चा भी जिन्दा है हाँ बाला बेहन तुम्हारा बेटा बिल्कुल ठीक है ये मुझे नदी में तेरता हुआ मिला लगता है इसे काला डाकु ने पहाड़ी से नीचे सेक्ट दिया था भालू क्या तुम मेरा एक काम करोगे भाई भाई महरानी जी आपने मुझे भाई कहा मैं आपके लिए अपनी जान भी दे दूँगा बताईए महरानी जी मेरे बेटे को ये नई जिंदगी तुमारी वज़े से मिली है इसलिए आज से ये तुमारा बेटा है लेकिन याद रखना इसकी परवरिस तुम फूलों की तरह नहीं बलकि एक पत्थर की तरह करना तुम इसे वो फूलाद बनाना जिसके सामने बड़ी से बड़ी चटान भी तूटकर बिखर जाए मेरे पती की इच्छा थी कि मैं अपने बेटे को फूजी बनाओ अब मैं उनकी वो आखरी इच्छा जरूर पूरा करूंगी मैं अपने इस बेटे को फूजी बनाओंगी और अपने इन दोनों हतियारों से अपने सुहा का बदला लूँगी आज के बाद मैं अपने इस जिगर के टुकडे को भूल जाओंगी बाला बेहन तुम बेफिकर हो जाओ मैं तुम्हारे इस जिगर के टुकडे को तराश कर एक ऐसा मजबूत फुलादी पत्थर बनाऊंगा कि जब ये टकराएगा तो जुर्म और गुनाहों की दुनिया चूर चूर हो जाएगी ऐसा कहकर भालू बालाशेर्नी के उस बेटे को अपने साथ ले जाता है और उधर बालाशेर्नी अपने दूसरे बेटे को लेकर उस जंगल को हमेशा के लिए छोड़ देती है लेकिन बालाशेर्नी की परिवार के साथ ऐसा क्या हुआ था जिसके कारण आज उसने अपने सगी उलाद को खुद से दूर पर दिया दरसल आज से कुछ दिन पहले ठाकोर राजवीर जो पेशे से एक फौजी था अचानक हुए अपने तबादले के कारण माधवपुर जंगल को छोड़ कर जा रहा था तब ही माधवपुर के गरीब और मदलूम जानवर राजवीर के पास आई अरे तुम लोग यहां सब एक साथ मैं तो खुद जाने से पहले तुमारे ही पास आने वाला था महराज इसलिए तो हम यहां आए हैं कि आप इस जंगल को छोड़ कर ना जाएं आपकी वज़ा से ही तो माधवपुर में इतनी शांती है वरना यह जंगल कब कब दूसरे जंगलों की तरह चल कर राख हो गया होता मैं आप सब के जजबातों को समझता हूँ भाईयो मैं भी यही का हूँ यह सरजमीन मेरी है आप लोगों का प्यार और इस मिट्टी के खुश्बू मेरी रग में बसी है लेकिन मैं मजबूर हूँ उस सरकार ने मेरे तबादा कर दिया है मुझे इस जंगल को छोड़ कर दाना ही होगा महराज हम तो सरिफ इतना ही जानते हैं कि आप हमारे लिए इस जंगल के फरिष दे हो और आप ही हमें उस जालिम काला डगो के अत्यचारों से निजाद दिला सकते हो हाँ हाँ महराज हम आपको यहां से नहीं जाने देंगे देखो भाईयो मैं सरकार से पूरी कोशिश करूँगा कि मेरे तबादा रोग दिया जाए राजवीर की ये बात सुनकर सबी जानवरों की चैरे पर खुशी की लहर दोड़ पड़ी लेकिन अगले ही सुबह एक बाग एक घोड़ा गाड़ी में कुछ समान लेकर राजवीर के जंगल आया राजवीर की एक सिपाही ने उसी दर्वाजे पर ही रोक लिया कौन हो तुम और इस गाड़ी में ये समान लेकर अंदर कहा जा रहे हो अरे भाई इस गाड़ी में महाराज राजवीर के लिए आया कैम्प से कुछ उनका जरूरी समान है मैं उन्हें इस समान को देने ही अंदर जा रहा हूँ अच्छा ये बात है तुम यही रुको मैं अभी महाराज को इसकी इतला देता हूँ तब सिपाही ने राजवीर के पास जाकर उसे इसके बारे में बताया तब राजवीर ने खुद वहां आकर देखा अरे बाग सिपाही दिखाओ मुझे इस गाड़ी में अखिर क्या समान है जैसे ही राजवीर गाड़ी में रखी समान को देखने पीछे गया तब ही उस संदूक में से कालाट डाकू बाग निकला और उसने राजवीर पर हमला कर दिया और साथ ही कालाट डाकू के कुछ सिपाहीों ने वहां आकर राजवीर के सिपाही और पहरेदार को भी मार डाला कालाट डाकू बाग के हमले से राजवीर बुरी तरह गाहल हो चुका था कालाट डाकू ने ये देखकर उसकी बेटे को उठा लिया और वो उसे लेकर वहाँ से भाग निकला राजवीर तुम मुझे पकटकर मुझे सारा जीवन जेल में रखना चाहते थे लेकिन देखो मैं ये तुम्हारा ख़ाब कभी पूरा नहीं होने दूँगा उदर राजवीर ये देख जैसे तैसे उठ खड़ा हुआ और अपने बेटे को बचाने के लिए कालाट डाकू और उसके सिपाईयों का पीछा किया कालाट डाकू भागते हुए एक पहाड़ी पर आकर उसने राजवीर के बेटे को पहाड़ी से निची नदी में फेक दिया और उसका पीछा कर रहे ठाकू राजवीर पर फिर से हमला कर दिया लेकिन राजवीर ने हिम्मत दिखाते हुए कालाट डाकू के सार इसे बाईयों को एक एक करके खून में नला दिया ये देख कालड डाकू ने बड़ी चालाकी से राजवीर पर एक चाकु से वार किया राजचाकू लगते ही राजवीर वहीं जमीन पर गिर पड़ा और वहीं उसकी मृत्ती हो गई लेकिन जब तक कालट डाकु बाग वहां से भागता भारती सेना के सिपाईों ने कालट डाकु को चारों तरफ से घेर लिया ठाकु राजवीर की कतल के जुरुम में कालट डाकु को उमर कहती चजा हुई और उसे हमेशा के लिए जेल में डाल दिया गया जब बाला शेरनी को राजवीर की मौत की खबर मिली तो वो अंदर सिट बिलकुल तूट गई और उसके मन में बदले की आग डल उठी और वो कालट डाकू से बद्दा लेने के लिए अपने एक बेटे को लेकर अपना जंगल छोड़ कर यहां चली आई बाला शेरनी ने अब ठान लिया था कि उसे कैसे भी करके अपने बेटे को फौजी बनाना है ताकि उसका बेटा अपने पिता के हत्यारों से बद्दा ले सके इसके लिए बाला ने अपने बेटे को फौजी बनाने के लिए भारती सेनिकों के साथ उसे कैम्प भेज दिया के एक फौजी बन गया वहीं दूसरी तरफ उसका छोटा बेटा जिसका नाम भालू ने शिवा रखा वो भी जवान हो गया एक दिन बाला शिरनी बाजार से समान लेकर अपने घर लोट रही थी कि तभी रास्ते में कुछ लोटेरे बागों ने अचानक से बाला को घेर लिया सुन शिरनी तेरे पास जो कुछ भी है चल्दी से वो हमें दे दे वरना हम तेरे टुकडे टुकडे कर देंगे पाला ये सुनकर गबरा गई तबी पीछे से जोर की एक दगाते हुए शिवा वहां पहुँचा और उसने लोटेरे बागों पर एक के बाद खमला किया और एक जीते रहो बेटा मेरा आशिरवा तुम्हारे साथ है ये कहकर बाला वहां से चलिच जाती है लेकिन बाला को इस बात की बिल्कुल भी भरक नहीं लगी कि उसके सामने ख़ड़ा वो सफेशेर उसका अपना ही बेटा शिवा है अधर आज बगीरा सालों बात फौजी बनकर अपनी माँ के पास वापस अपने घर लोड रहा था अधर दूसरी तरफ आज कालट डाकू बाग के सिपाही कारागार पर हमला करके वहां मौझूद सारे सिपाईयों को माट डालते हैं और वो अपने सरदार कालट डाकू को आजाद कराकर वहां से फरार हो जाते हैं कालट डाकू एक घाटी माँ आकर अपने कुछ सिपाईयों से मिलता है सरदार तुम्हारे लिए एक बहुत बड़ी खबर है सालों पहले आपने अपने जिस दुश्मन को मौत के घाट उतार दिया था उस राजवीर का बेटा हिंदस्तानी आर्मी में फोजी बनकर आज अपने घर वापस लोट रहा है हाँ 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 इसका मतलब उस बाला शेनी ने वो फोजी मेरे लिए तियार किया है लेकिन मैंने भी कसम खाई है मैं राजवीर के वन्ष को बरबाद कर दूँगा उधर बगीरा जब सालों बाद अपनी मा के पास वापस आता है बाला अपने बेटे को फोजी की बरदी में देखकर बहुत खुश होती है बेटा आज तुम्हारे पिता का सपना पूरा हुआ अब तुम्हें उस जालिम काला डाकू बाग से अपने पिता की हत्या का बदला लेना है बाला बगीरा से इतना कह रही थी कि तब ही काला डाकू बाग अपने सिपायों के साथ वहाँ पहुंसता है और चालाकी से एक तीर बगीरा की ओर चलाता है तीर लगते ही बगीरा जमीन पर गिर जाता है और उसके सरीव से खून बहने लगता है बाला तो ये था तेरा बेटा फॉजी जिसे तू मेरे लिए तयार कर रही थी ले देख आज तेरा बेटा भी जमीन पर बड़ा धूल चाट रहा है मैंने भी कसम खाई है कि मैं तेरे वन्स को कभी नहीं पनपने दूँगा खून से लत पत तरबते हुए थोड़ी देर में बगीरा की मौत हो जाती है बाला बगीरा को देखकर बहुत दुकी होती है तब ही वहां खड़ी एक गाय ये देखकर फॉरन वहां से भागती है और भागती हुई भालो के पास जाकर उसे बाला के बेटे बगीरा की मौत की सारी कहानी बताती है कि उसका बेटा शिवा आज भी जिन्दा है बाला दुखी होकर शिवा को उसके पिता की मौत की सारी कहानी बताती है शिवा आज तुमारा भाई सालों बाद फोजी बनकर मेरे पास लोटा था लेकिन उस जालिम ने आज उसे भी मुझसे चीन लिया जब शिवा अपनी मां से अपने पिता की हत्या की कहानी सुनता है तो उसका खुन खौल उड़ता है मां उस जालिम काला डाकु ने मुझसे मेरे भाई और पिता दोनों को चीन लिया मैं कसम खाता हूँ मैं उस काला डाकु को जिन्दा नहीं ठोड़ूँगा ये कहकर सिवा गुसे में भरकर काला डाकु के ठिकाने पर पहुँचा और उसने वहां जाकर उसके सारे सिपाईयों को एक एक करके मौत के घट उतार दिया और फिर सिदक काला डाकु पहुँचा सालिम कालट डाकू ठ्यान से देख तूने जिस राजविर शेर के खांदान को मिटाने की कसम खाई थी मैं उसी खांदान का बेटा हूँ तूने मेरे पिता और भाई दोनों को मुझसे चीन लिया आज मैं तुझे मार कर तुझे अपने भाई और पिता की मौत का बदला लूँगा ये कहकर शिवा ने कालट डाकू पर जोरदार हमला किया और शिवा ने वहीं उसे फाड़ कर रख दिया और इस तरह आज सालों बाद बाला शेरनी का वो बदला पूरा हुआ तो ये कहानी आपको कैसी लगी अगर कहानी अच्छे लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और ऐसे ही मज़धार कहानी देखिने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें